सभी विद्यार्थियों को मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे शेषफल पर में remaindertheorem का पार्ट नंबर फोर। पहला नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। दो पे पावर पाँच को सत्रह से डिवाइड करना है तो दो पे पावर पाँच को हमको आसानी तरीके से तोड़ लेंगे। तो दो पे पावर चार का मान होता है सोलह और एक बच जाता है तो दो पे पावर वन से हम सोलह को डिवाइड करेंगे तो माइनस वन बार में डिवाइड होगा और गुना दो, तो इसका जो मान आएगा माइनस दो आएगा। सत्रह से दो को घटा देंगे तो जो आपका फाइनल आंसर होगा वो पंद्रह होगा। इसी को शॉर्टकट करने के लिए आपको हम दूसरा तरीका बताते हैं कि पावर को इस प्रकार से कोशिश करना है कि शेषफल या तो एक आए या तो माइनस एक आए। तो दो पे पावर अगर चार रखते हैं तो दो पे पावर चार का मान आता है सोलह, तो सोलह को अगर सत्रह से विभाजित करेंगे तो माइनस वन आएगा। चार से पाँच को विभाजित कर देंगे तो एक आ जाएगा, तो दो पे पावर एक का मान होगा विद्यार्थी दो, माइनस वन गुना दो माइनस दो, सत्रह में से दो को घटा देंगे तो इसका भी आंसर कितना आएगा पंद्रह ही। दो पे पावर नौ को तोड़ लेंगे तो दो पे पावर चार का मान होता है सोलह, जो सत्रह के एकदम नज़दीक है। हमेशा कोशिश करना है कि शेषफल एक आए या माइनस एक आए। तो दो पे पावर चार का मान होता है सोलह, तो चार दूनी आठ होगा और शेषफल एक बच गया तो दो पे पावर एक दे देंगे। अब यहाँ पर दो पे पावर चार का मान होता है सोलह, सोलह को सत्रह से विभाजित करेंगे तो माइनस वन आएगा, माइनस वन पे पावर दो गुना दो, ये प्लस वन हो जाएगा गुना दो, तो इस क्वेश्चन का जो फाइनल आंसर होगा वो दो होगा। दो पे पावर नौ को अगर सत्रह से विभाजित करना है तो ध्यान देंगे दो पे पावर चार रखेंगे तो दो पे पावर चार का मान होगा सोलह, और सोलह को अगर सत्रह से विभाजित करेंगे तो माइनस वन आएगा, माइनस वन आएगा। हमको प्लस वन लाने के लिए क्या करेंगे, पावर चार रखते हैं तो माइनस वन, तो चार के डबल रखने से आपका प्लस वन आएगा, तो हम डबल रख देंगे तो माइनस वन के जगह पे आपका जो शेषफल आएगा प्लस वन आएगा। अब आठ से नौ को विभाजित कर देंगे तो शेषफल कितना बचेगा, एक बच जाएगा, और दो पे पावर एक का मान आपका दो होगा। इस क्वेश्चन का शॉर्टकट तरीका। तीन पे पावर अगर हम दो रखते हैं तो तीन पे पावर दो का मान नौ होता है। पाँच को अगर नौ से विभाजित करते हैं तो शेषफल माइनस एक आता है। माइनस एक को प्लस एक लाने के लिए क्या करेंगे, दो से विभाजित ना करके चार से विभाजित कर देंगे तो शेषफल प्लस वन आएगा। अब चार से इक्कीस को विभाजित कर देंगे तो शेषफल एक आएगा, तीन पे पावर एक का मान तीन होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। फिर तीसरा नंबर क्वेश्चन उदाहरण के तौर पर समझेंगे।
तीन पे पावर अगर तीन रखते हैं तो सत्ताईस आता है और अट्ठाईस से अगर हम डिवाइड करेंगे तो माइनस वन आएगा। माइनस वन को प्लस वन में कन्वर्ट करना है तो पावर अगर तीन रखते हैं तो माइनस वन, तो पावर अगर हम छः रख देंगे तो प्लस वन में शेषफल आएगा। तो छः से पच्चीस को डिवाइड कर देंगे तो छः चौ चौबीस शेषफल एक बच जाएगा और तीन पे पावर एक का मान तीन। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौथा को ध्यान से समझेंगे। दो पे पावर अगर हम तीन रखते हैं तो इसका मान आठ आ जाता है और आठ को अगर आठ से विभाजित करते हैं तो इसका शेषफल सीधा जीरो हो जाता है। पांचवा नंबर क्वेश्चन, सात पे पावर तीन अगर करते हैं विद्यार्थी तो तीन सौ तैतालीस होता है। तीन सौ तैतालीस को तीन सौ बयालीस से भाग देंगे तो एक शेषफल बचेगा और एक आने से बहुत इजी हो जाता है। तीन से चौरासी को डिवाइड कर देंगे तो तीन से चौरासी को डिवाइड करेंगे तो शेषफल जीरो आएगा और सात पे पावर जीरो का मान एक होगा। इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। पाँच पे पावर अगर हम तीन देते हैं तो एक सौ पच्चीस आता है। एक सौ पच्चीस को अगर एक सौ छब्बीस से विभाजित करेंगे तो माइनस वन आएगा। माइनस वन को प्लस वन में कन्वर्ट करने के लिए तीन के डबल से विभाजित करेंगे तो प्लस वन आएगा। अब छः से पाँच सौ एक को अगर हम पूरी तरह विभाजित कर देंगे तो शेषफल आपका तीन आएगा। पाँच पे पावर तीन का मान होता है एक सौ पच्चीस। इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो। इक्यावन को सात से अगर विभाजित करते हैं तो शेषफल दो आता है। अब दो पे पावर अगर हम तीन रखते हैं तो शेषफल एक आता है। दो पे पावर तीन रखेंगे तो शेषफल क्या आएगा, एक आएगा। एक आना बहुत ही अच्छा। तीन से दो सौ तीन को हम विभाजित कर देंगे तो शेषफल दो आ जाएगा और दो पे पावर दो का मान चार होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आठवां, सात से सिक्सटी सेवन को हम विभाजित कर देंगे तो शेषफल चार आएगा। अब आपको यहाँ पर देखना है, चार पे पावर क्यू करेंगे तो चौंसठ होगा, सात से विभाजित करेंगे तो तिरसठ होगा, शेषफल एक आएगा। एक आना बहुत अच्छी बात है। तीन से निन्यानवे को काट देंगे जीरो हो जाएगा, चार पे पावर जीरो का मान एक होगा। इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। नौवां नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। सत्रह से इक्कीस को विभाजित करेंगे तो शेषफल चार आएगा। अब आप जानते हैं कि चार पर पावर अगर दो देते हैं तो सोलह होता है। सत्रह को अगर सोलह से विभाजित करते हैं तो माइनस वन आता है। माइनस वन को प्लस वन करने के लिए पावर को डबल कर देंगे तो प्लस वन में आ जाएगा। और चार से पावर को पूरी तरह विभाजित कर देंगे तो तीन आ जाएगा। तो चार पे पावर क्यू का मान हो जाएगा चौंसठ। सत्रह से चौंसठ बड़ा है, इसीलिए सत्रह से चौंसठ को विभाजित करेंगे। विभाजित करने के बाद जो शेषफल आएगा वो आपका तेरह आएगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। दस से सत्रह को एटी थ्री से विभाजित कर देंगे तो ये सत्रह पचे होगा पचासी माइनस दो बार में कट जाएगा। अब दो पे पावर चार का मान होता है सोलह, दो पे पावर चार का मान होता है सोलह, यहाँ है सत्रह।
तो दो पे पावर चार का मान होता है सोलह, यहाँ है सत्रह, विभाजित करेंगे तो माइनस वन शेषफल आएगा। तो माइनस वन को प्लस वन में करने के लिए पावर को डबल कर देंगे, चार के जगह पे आठ कर देंगे। आठ से दो सौ इकसठ को पूरी तरह विभाजित कर देंगे तो पाँच हो जाएगा। माइनस दो पे पावर पाँच का जो मान होगा माइनस बत्तीस होगा। सत्रह से बत्तीस को विभाजित करेंगे तो सत्रह दूनी चौंतीस होगा, यानी माइनस दो और माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस दो। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चार गो दो को सात से अगर हम विभाजित करते हैं तो जो इसका शेषफल आता है तीन आता है। पावर को हमको विभाजित करना है तो ध्यान देंगे, तीन पे पावर अगर तीन देते हैं विद्यार्थी तो सत्ताईस आता है। सात से अगर सत्ताईस को विभाजित करेंगे तो सात का में अट्ठाईस आता है, तो माइनस वन पावर आएगा। माइनस वन पावर को प्लस वन करने के लिए पावर तीन है तो पावर को डबल कर दीजिए तो शेषफल प्लस वन में आएगा, यानी छः से पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन को विभाजित करेंगे तो जो शेषफल आपको आएगा उस शेषफल आपको पाँच आएगा। तो तीन पे पावर पाँच का मान होता है दो सौ तैंतालीस। सात से दो दो सौ तैंतालीस को अगर हम पूरी तरह विभाजित करते हैं तो जो हमारा शेषफल बचता है वो पाँच बचता है। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह को ध्यान से समझेंगे। सात पे पावर चार का जो मान होता है चौबीस जीरो एक होता है और चौबीस से विभाजित करेंगे तो शेषफल एक आएगा। एक आना बहुत अच्छी बात है। चार से निन्यानवे को पूरी तरह विभाजित कर देंगे तो तीन हो जाएगा। सात पे पावर तीन का मान होगा तीन सौ तैंतालीस। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह को ध्यान से समझेंगे। दो पे पावर आठ का मान होता है दो सौ छप्पन और दो सौ पचपन से विभाजित करेंगे तो शेषफल एक आएगा। आठ से अब इसको भी पूरी तरह विभाजित कर देंगे, आठ से पाँच सौ इक्यानवे को तो शेषफल सात बच जाएगा और दो पे पावर सात का जो मान होगा एक सौ अट्ठाईस होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। सात से इक्यावन को विभाजित कर देंगे तो सात सत्ते उनचास, शेषफल दो बच जाता है। अब आपको पता है कि दो पे पावर अगर तीन रखते हैं तो यहाँ आठ हो जाएगा। आठ को अगर सात से विभाजित करते हैं तो शेषफल एक बचता है। एक आना बहुत अच्छी बात है। तीन से दो सौ तीन को विभाजित कर देंगे तो जो आपका शेषफल होगा दो होगा, तो दो पे पावर दो का मान चार होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को ध्यान से समझेंगे। दो पे पावर तीन रखेंगे तो यहाँ पर आठ हो जाएगा। नौ से अगर आठ को विभाजित करते हैं तो शेषफल माइनस वन आएगा। माइनस वन को प्लस वन करने के लिए पावर को डबल कर दीजिए, तीन के जगह पे छः कर दीजिए तो प्लस वन में शेषफल आएगा। छः से दो सौ तैंतालीस को काट दीजिए तो शेषफल तीन आएगा। दो पे पावर तीन का मान आठ आएगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह को ध्यान से समझेंगे।
सात से फिफ्टी नाइन को पूरी तरह विभाजित कर देंगे तो शेषफल तीन हो जाएगा। और तीन पे पावर तीन का मान होता है सत्ताईस, लेकिन शतका में आता है अट्ठाईस, तो माइनस वन शेषफल बचेगा। माइनस वन शेषफल को प्लस वन में लाने के लिए पावर को डबल कर देंगे, तीन के जगह पे छः कर देंगे और छः से बड़े पावर को डिवाइड करके छोटा कर देंगे तो छः चौ चौबीस हो जाएगा, यानी शेषफल चार बच जाएगा। तीन पे पावर चार का मान होता है इक्यासी, सात से अभी भी बड़ा है, जब सात से इक्यासी को विभाजित करेंगे तो शेषफल चार बचेगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह को ध्यान से समझेंगे। सत्रह तिया इक्यावन हो जाता है, यानी इसका शेषफल जीरो हो जाएगा। अब सत्रह के नज़दीक लाने के लिए दो पे पावर चार कर देंगे तो क्या हो जाएगा सोलह, लेकिन सोलह अगर आता है तो सत्रह से विभाजित करेंगे तो माइनस वन शेषफल प्राप्त होगा। माइनस वन को प्लस वन में कन्वर्ट करने के लिए पावर को डबल कर देते हैं, चार के जगह पे पावर आठ कर देते हैं। आठ से बड़े पावर को डिवाइड करेंगे तो आठ छः अड़तालीस शेषफल दो बचेगा, दो पे पावर वन के मतलब दो होगा और दो और जीरो जब जोड़ेंगे तो दो होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। उम्मीद है सभी विद्यार्थियों को समझ में आया होगा।